दोस्तों आज 1 अगस 2022 को स्नोमेन लोजिस्टिक्स लिमिटेड के क्यूबन के फानेंशल लिजल को पब्लिश कर दिया गया है और इसके साथ साथ बोर्ड डारेक्टर्स ने 75 पैसे पर एक्विटी शेयर का इंटेरिम डेविडेंट भी डिकलियर कर दिया है तो आपको आपके हर शेयर पर 75 पैसे का इंटेरिम डेविडेंट मिलने वाला है और ये इंटेरिम डेविडेंट फानेंशल येर 2022-23 का है और इस डेविडेंट की रिकॉर्ड डेट 9 अगस 2022 फिक्स की गई है और कंपनी ने ये भी बताया है कि इस डेविडेंट को कंपनी 30 द Q1 में revenue from operations 87,29,000,000 है जो previous quarter में 76,63,000,000 था और previous Q1 में 66,6,000,000,000 था revenue from operation में year on year basis पर 32% की बढ़त है और quarter on quarter ये 14% बढ़ा है Q1 में total income 88,47,000,000 है जो previous quarter में ये लगबग 78,000,000,000 था और previous Q1 में 66,59,000,000,000 था और quarter on quarter देखें तो ये 13,4% बढ़ा है Q1 में profit before tax 3,6,000,000,000 है जो previous quarter में loss before tax 25,000,000,000 था और previous year के quarter one में profit before tax 1,19,000,000 था तो profit before tax में year on year basis पर 156% की बढ़त हुई है और quarter on quarter basis पर तो ये कई गुना बढ़ा है Q1 में net profit ये profit after tax 1,88,000,000 है जो previous quarter में net loss 21,000,000,000 था और previous year के Q1 में net profit 60,000,000,000 की आसपस था तो net profit में year on year basis पर 214% की बढ़त हुई है और quarter on quarter तो ये कई गुना बढ़ा है Q1 में earning per share 11 पैसे है जो previous quarter में loss per share एक पैसे था और previous year के Q1 में earning per share 4 पैसे था तो EPS में year on year basis पर 175% की बढ़त है और quarter on quarter तो ये कई गुना बढ़ा है quarter one में EBITDA 21 करोड 30 लाग है जो previous quarter में 18 करोड था और previous year के Q1 में ये 17 करोड 40 लाग था तो EBITDA में year on year basis पर 22% की बढ़त है और अगर quarterly देखें तो EBITDA 18% बढ़ा है और अगर इस EBITDA के margin को देखें तो quarter one में EBITDA का margin 24.4% है जो previous quarter में 23.5% था और previous year के quarter one में 26.3% था तो EBITDA का margin year on year basis पर तो गिरा है लेकिन quarter on quarter basis पर इसमें बढ़त है तो दोस्तों हम लोगों ने देख लिया इस company का revenue from operation EBITDA, PAT, EPS इन सभी में year on year और quarter on quarter दो नहीं basis पर बढ़त हुई है और इस company के EBITDA के margin में year on year basis पर थोड़ी गिरावट है लेकिन quarter on quarter basis पर इसमें बढ़त है तो मुझे इस company के result अच्छे लग रहे हैं तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही अब आप से एगले वीडियो में लाकात होगी बहुत बहुत धन्यवाद